हेलो प्रेंज, आप लोग्डाउन बहुत देकर आएंगे, जोसे कि आपने सब्सक्राइब इस बाज आपर दोखिये, तो आपने इस ही आड़ो जटी के अन्वोकिंग की है, सब्सक्राइब दोस्तो, इस बाज यह लोगडाउन जो इसने हमें कई नहीं चीजे सिखाई, उसमें यह थी कि घर में अपनी कुद की आटाचक्की होना चाहिए, यह उता हम बरसों से समालो के घर पर रखते हैं सालवर का, लेकिन डिकत आटाचक्की की हुई, क्या आटाचक्की बन है, तो हमने यह एक आटाचक्की आडर करी थी, जो नट्राच जो की बहुत फेमस व्यूटर इसका नेकसा हाइस मोडल जो था और वह हमने मंगाया नट्राच का फी रेग्लर बान है, नेकसा इसका हाइस मोडल था जो भी रिसेंटली राउंच हुआ है, यह वेकिम कृटर बेसे, रेड कलर हमने प्रिफर करा हैं, और यह एक महीने पहले इसको बुक करी थी, बट लॉक डॉम के कारण जो सप्लाइ बहुत डिले हुई, एक महीने में मिली जो पहले दिल्ली से आने वाली थी वह आप एहमदाबाद से डिलीवर करी हुई इस मशीन का वज़ें करीब 50 किलो है तो इसको ठाना हो तो मुव करना के ज़्यादा प्रिकत भी आती है, तो इसके अन्बॉक्शिं करने हुई इसको आप चारों तरफ से देख लीजी इसको आपको बात में बताएंगे, पिछी बेक पॉर्शन आगया यह वेट के उपन से रिलेटेट पॉर्ट से अब इसके अंदर आप और देख लीजी क्या क्या आया हुआ है इसमें जागें आई हुई है जो की एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, आट जालिया है इसमें अलगलक डाइमेंशन की, अलगलक सीविंग की यह इसका कुछ पावर का कंट्रोलर दिख रहा है एक ब्रेश को रेक्यूम क्लिनर के लिए पाईप इसमें एक स्टेनलेस स्टील का एक कंटेनर है जिसमें भाट आप इसके आएगा और यह कुछ चली है यह दो पाड इसके इहां अंदर के जो मेन आटा को लेने के लिए रहेंगे यह शायद पुल्टा लगेगा ऐसा दोगरा देखके बाकि इसको भी समझते है और यह है मेन ग्राइंडिंग चेमबर जिसका यह लॉग प्लास्टिक का लाओक ही है प्लास्टिक में यह मेन चेमबर जिसमें आटा गयों पिसा जाता है यह इसका घूमने वाला पाट है इंपेलर जो मेन हाई स्पीड में घूमेगा और यह कुछ लॉक है यह कुछ चेकपार्ट है जिसमें शैद कच्रा इकटा होगा यह रेसिडियल्स और यह ब्रश है जिसको वेक्यूम क्लीनर के साथ जुड़ेगा यह वेक्यूम क्लीनर से अटेच होगा और यह उसका ब्रश बड़ा अच्छा दिख रहा है यह आठ जालियों का सेट जो अलग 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 की सीव एसमें तो बहुत बड़ी साइज है सबसे बड़ी साइज इसमें तो पूरा गहू निकल जाये और छोटी और छोटी और छोटी चोटी होती जा रही है और यह कुछ कॉपर में है और यह भी अलग अलग टाइब की है इन से पर नंबर ड़ला हुआ है यह जीरो नंबर है अगली और जरूरी चीज जो हिंदू परमपरा के साथ हम नहीं चीज आती थी उसमें स्वस्तिक बनाते हैं अब अच्चों को बोलता हूं कि वो स्वस्तिक बनाते हैं हुआ है